लो फ्रेंड्स वागत आपका रीना रसोई में फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले एपल मिठाई जैसा कि आप सभी जानते इस तरह की मिठाईया मार्केट में बहुत ही कॉस्ली आती है बट आप इसे घर पर बहुत ही कम कीमत पर और 7-8 मिनट में बनाकर रेडी कर सकते तो चलि घी का डाला है और डालने के बाद उसको मेल्ट होने देंगे मेल्ट होने के आद मैंने यहां आदा कप दूड डाल दिया है दूड को हम हलका गरम होने देंगे उसके बाद मैं वन फोर्थ कप चीनी डाल रही हूँ अब चीनी को भी हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे अब यह लग सकता है और फ्रेंट यहाँ पर एक बात ध्यान रखे कि इसमें बिल्कुल भी लंस नहों आप देखो गे एक से दो मिनट के अंदर यह थिक हो जाएगा अब यहाँ पर मैं वन फोथ टीस्पूइन लाइची पाउडर डाल रही हूं और एक ड्रॉप के वल मैं यलो फ खो गया तो गैस को मैं बंद कर दूँगे और इसे एक प्लेट पे निकाल लूँगी और इसे हम हलका ठंडा होने देंगे जब हमारा यह लुक वार्म होगा तभी हमें इसके लड्डू बनाने हैं मैंने हाथ को चिकना कर लिया ताकि यह चेप के न और इस तरह हम गोल गोल इसके बॉल्स बना लेंगे अब हमारे सारे बॉल्स बनकर रेडी है तो अब नेक्स प्रोसेस की तरफ चलेंगे मैंने दो से तीन बुंदे रेट कलर ले लिए और इसमें दो से तीन बुंदे ही दूद की डाली ताकि स्मूध हो जाए अब मैं आप उपर से अंगुठे की स चाहिता है यह तो हलका सा प्रेस करूंगी और मैं बॉल्स से इसको पेंट करूंगी फ्रेंट्स मैं आपको एक प्रोसेस और बताने वाली हो अगर आके ब्रस नहीं है तो आप डाइरेक्ट हातों से भी कर सकते हो तो यह देखे यह मेरा ब्रस से बनकर रेडी है तो अब मैं मैं आपो इसका दूसरा प्रोसेस बताती हूं और को कर देखते हो पूरी नहीं होती है तो इस तरह बहुत ईजली कर सकते हो, फ्रेंस अगर आप ये रेजीपी देखरें और आपको पसंद आए, तो फ्लीज लाइक कर दे और कमेंट करकर जरूर बताये कि आपको ये रेजीपी कैसी लगी, और एक बार ये रेजीपी जिरूर Try करे, और फ्रेंट जब यह पूरी बन जाए तो एक बाद ध्यान रखे इसे बनने के बाद एयर टाइट डबो में ही रखे अधर्वाइज हवा लगकर मिठाईया के ओती सुख जाती है जब आप एयर टाइट डबो में रखोगे तो नहीं सुखेगी अब यह हमारे बनकर बिल्कु करने की कोशिश करेंगे इसे हमने काटने का प्रिवियस वीडियो में भी बताया था कि हमें पिस्ता कैसे काटना है ताकि फ्लैक्स जैसे निकले इस तरह हम पिस्ता लगा देंगे तो अब हमारा यह फ्रेंट्स खाने के लिए बिल्कुल रेडी है आप यह रेसिपी एक बा है कि आपको कैसी लगी और लाइक करना बिल्कुल न भूले रेसिपी देखने के लिए थैंक्यू थैंक्स फॉर वाचिंग